और Raman Singh को अस्पताल में एडमिट कराया गया है, उनकी सर्जरी भी हुई है। इसी संबंध में मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel ने डॉक्टर Raman Singh को कॉल किया था। खबरों के मुताबिक पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर Raman Singh का गुड़गांव के एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है। पैर की एक छोटी सर्जरी के लिए वो तीन दिन पहले ही दिल्ली गए थे। डॉक्टर Raman Singh को लंबे समय से दर्द की शिकायत थी। डॉक्टर्स ने इसी वजह से सर्जरी की सलाह डॉक्टर Raman Singh को दी थी। तो आपको बताते चलें कि गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में स्वास्थ्य लाभ ले रहे पूर्व मंत्री मुख्यमंत्री डॉक्टर Raman Singh जी से अभी दूरभाष पर बात कर उनका कुश कुशल क्षेम जाना है। मैं उनके शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना करता हूं। ये ट्वीट सीएम Bhupesh Baghel की तरफ से की गई है। बढ़ते हैं आगे, बात भोपाल की करेंगे, जहां मनित कॉलेज में बाघ का खौफ देखा जा रहा है। बताते चले कि जिसके बाद प्रशासन ने एहतियातन सभी क्लासेस को बंद किया है और छात्रों को हॉस्टल में रहने के निर्देश भी दिए हैं। कॉलेज प्रशासन ने सभी छात्रों को हॉस्टल से बाहर ना निकलने के निर्देश दिए हैं। वहीं अब वन विभाग पूरे मामले की पड़ताल कर रहा है। देखिए तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, एमएनआईटी कॉलेज में की ये तस्वीरें हैं, जहां कॉलेज में बाघ का कहर देखने को मिल रहा है। ऐसे में छात्रों को लगातार निर्देश दिए जा रहे हैं कि छात्र बाहर ना निकले, क्योंकि कहीं ना कहीं लापरवाही जरा से भी बरतनी नुकसानदायक हो सकती है। और इसी के तहत सभी क्लासेस भी बंद कर दिए गए हैं। हॉस्टल में रहने वालों के लिए निर्देश खासतौर पर दिए गए हैं कि बाहर ना निकले छात्र। एमएनआईटी कॉलेज की तस्वीर, जहां कॉलेज में बाघ दिखाई दिया है। नवविवाहिता ने सोशल मीडिया पर वीडियो जारी कर जबरन तलाक देने का आरोप लगाया है। पीड़ित का आरोप है कि पहले ससुर ने मेरे साथ मारपीट की और फिर मेरी गाड़ी का कांच भी तोड़ दिया। पीड़िता ने बताया है कि इस साल 18 अगस्त को सुल्तान हुसैन और शाहनवाज उसे काजियात लेकर गए और तलाकनामे पर दस्तखत करने को कहा। जब मना किया तो मेरे भांजे को जान से मारने की धमकी दी। काजी के सामने रोते हुए जब मैंने तलाक देने से मना किया तो काजी ने कहा कि तुम तलाक दे दो, 18 दिन बाद दूसरा निकाह करवा देंगे। पीड़िता ने मुख्यमंत्री से इंसाफ की गुहार लगाते हुए कहा कि यदि उसे इंसाफ नहीं मिला तो वो सुसाइड कर लेगी।
शाहनवाज शेख ने मुझे 18 तारीख को 18 अगस्त 2022 को मुझे बुलाया बात करने के लिए और मुझे कार में बिठा के खजियात ले गए। खजियात में सुल्तान हुसैन भी वहाँ आ गया था। उसने मुझसे कहा, इन दोनों ने मुझसे कहा कि इस कागज़ों खजियात जाकर अंदर तुम तलाकनामे पे साइन कर दो, नहीं तो हम तुम्हारे भांजे को जान से मार डालेंगे। तो मैं अंदर गई तो काजी साहब के सामने मैं बहुत रो रही थी कि मुझे तलाक नहीं चाहिए। तो काजी साहब कहने लगे कि तुम तलाक दे दो, आठ दिन बाद तुम्हारा फिर निकाह करा देंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि खजियात वालों को भी सुल्तान हुसैन ने पैसे खिलाए हैं।